नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR। यहाँ पे क्या देखने वाले हैं कि हमारे पास कोई यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ, मैं चाहता हूं इसको जो UPPER केस में लिखूं, तो मैं क्या करता हूं, यहाँ से देखिए कंट्रोल और यू प्रेस कर दिया तो ये जो है ऑटोमेटिक जो है UPPER केस में आ गया है। मैं क्या चाहता हूं इसको जो PROPER में लिखूं, तो कंट्रोल प्लस पी प्रेस कर दिया, देखिए ये PROPER में हो गया। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं चाहता हूं इसको LOWER में कर दूं, तो कंट्रोल और एल लिख दिया तो देखिए ये LOWER केस में बदल गया। ये जो है विद इन सेल बिना किसी फॉर्मूला लगाए हुए आपका जो है यहाँ पे टेक्स्ट जो है आपका PROPER केस जो है इसका चेंज हो रहा है। ये तो फॉर्मूला की मदद से भी होता है और ऐसे भी होता है। ये किस तरह से किया हूं पूरा डिटेल में बात करेंगे, एक एक बात करेंगे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूं, इस सीट को मैं जो बुक वन है इसको मैं क्लोज कर देता हूं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने क्लोज कर दिया। अब देखिए जब मैं यहाँ जो मेरे पास जो टेक्स्ट है, जब इसमें जब मैं कंट्रोल और यू प्रेस करता हूं तो देखिए ये नहीं हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे पहले हो रहा था, अभी नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर आपके केस में भी अगर कुछ हो रहा है ऐसा तो देखेंगे उसको क्या करेंगे, ठीक है। तो देखिए उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला काम क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे अगर UPPER लेटर LOWER लेटर में आपको लिखना है तो उसके लिए जो फॉर्मूला होता है मैं वो पहले देता हूं, ठीक है, और बाद में जो है उसके ऊपर जो है कुछ और करता हूं। फिर से यही फॉर्मेट में चलिए, अगर आपको यहाँ पे UPPER केस में इसको चेंज करना रहता है तो आप अभी तक क्या करते हो, उसके लिए आप इक्वल टू लिखते हो और यहाँ पे लिखते हो UPPER फार्मूला और यहाँ पे ये टेक्स्ट सेलेक्ट करते हो और एंटर प्रेस कर देते हो। ये तो हो गई UPPER का फार्मूला यूज करके हम लोग इसका जो है स्मॉल लेटर से आप जो है इसका चेंज करते हो। अगर इसी को डाउन करोगे ना, ड्रैग करोगे सभी सेल में सभी देखिए ये सभी लेटर जो UPPER लेटर में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। चलिए अब मैं बात करता हूं इसी को आपको LOWER, LOWER में करना है तो कैसे लिखेंगे, फिर से उसके लिए फॉर्मूला यूज करते हैं। क्या फॉर्मूला लिखते हैं, LOWER। जैसे ही LOWER फार्मूला लिखेंगे आपको ये टेक्स्ट सेलेक्ट करेंगे और एंटर प्रेस करोगे तो देखिए ये जो आपका जो लेटर है ये क्या हो गया, LOWER लेटर में आ गया है, ठीक है। अगर इसी फॉर्मूला को नीचे की ओर ड्रैग करोगे ना तो सभी जो है आपका जितना भी टेक्स्ट है सभी जो है देखिए LOWER केस में आ चुका है। ये तो हो गई LOWER फार्मूला। और एक क्या होता है PROPER, PROPER का फार्मूला को कैसे यूज करेंगे वो भी देखिए। उसके लिए होता है इक्वल टू और यहां पे लिखेंगे PROPER, ठीक है। जब आप PROPER फार्मूला यूज करोगे ना यहाँ पे और टेक्स्ट को सेलेक्ट करोगे तो देखिए इसका काम क्या है, आपका जो फर्स्ट लेटर है उसको कैपिटल कर देगा, जितना भी फर्स्ट है उसको कैपिटल कर देगा। देखिए देखिए यहाँ पे जो है स्मॉल था इसको कैपिटल कर दिया, यहाँ पे जो है इसको कैपिटल कर दिया। तो इस तरह से जो हम लोग स्मॉल, LOWER, UPPER और PROPER फार्मूला को यूज करते। लेकिन मैंने अभी क्या बताया, यहाँ पे शॉर्टकट से करना है, शॉर्टकट से करना है या इसको जो है मुझे VBA के थ्रू करना है। तो VBA के थ्रू आपको अगर करना है तो कैसे करेंगे उसके लिए देखिए करना है।
अगर आपको यहाँ पे विद इन सेल में चाहिए तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, VBA यूज करना पड़ेगा। देखिए VBA यूज करने के लिए सबसे पहला जो काम होता है वो आपको जो इस सेल के अंदर डेवलपर टैब होना चाहिए। आपके Excel के अंदर क्या होना चाहिए, डेवलपर टैब होना चाहिए। अगर आपके Excel में डेवलपर टैब नहीं है तो घबराने की जरूरत है, मैं बताता हूं ये डेवलपर टैब आता कैसे है। डेवलपर टैब लाने के लिए आपको सबसे पहला काम क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे फाइल में जाना पड़ेगा और यहाँ पे ऑप्शन में जाना पड़ेगा और ऑप्शन में जाने के बाद क्या है, यहाँ पे customized ribbon bar, आप इस पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए डेवलपर का ऑप्शन आता है, ठीक है। जब यह अनचेक रहा तो ये फिर नहीं आएगा, आपके में अगर अनचेक है तो नहीं होगा। आपको क्या करना पड़ेगा, इसको चेक कर लेना पड़ेगा। जैसे ही चेक कर दीजिएगा, इसको ओके कर दीजिए तो आपके सेल के अंदर जो ये डेवलपर टैब आ जाएगा, ठीक है। जब आपके सेल के अंदर ये डेवलपर टैब आ जाए, आ जाने के बाद अब क्या करो, आपको यहाँ पे इस पे क्लिक करना और यहाँ पे देखिए क्या है, विजुअल बेसिस, आपको क्लिक करना है विजुअल बेसिस पे। तो आप जैसे ही विजुअल बेसिस क्लिक करोगे तो आपके पास जो इस टाइप का विंडोज आ जाएगा, ठीक है। जब आपके पास इस टाइप का विंडोज आ गया तो अब क्या करना है, अब क्या करना है, आपको क्या करना है, नेक्स्ट काम क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे जो है इंसर्ट में जाना पड़ेगा। कहाँ जाना पड़ेगा, इंसर्ट में जाना पड़ेगा और यहाँ पे क्या है, मॉड्यूल, तो आप जो है मॉड्यूल पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही मॉड्यूल पे क्लिक कीजिएगा तो आपके पास जो देखिए यहाँ मॉड्यूल वन करके लिखा के आ जाएगा, ठीक है। और जब आ जाएगा इस पे क्लिक कर लीजिए तो यहाँ पे जो ब्लैंक करके ये आ गया एरिया। अब नेक्स्ट काम क्या करेंगे, उसके लिए नेक्स्ट काम करने के लिए मेरे पास एक कोड है जो कि मैं यहाँ पे नोटपैड में लिखा हुआ हूँ और ये कोड जो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप ये कोड ले सकते हैं और इंटरनेट पे आप ये आपको इसको डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे, मैं जस्ट ये कोड को जस्ट कॉपी करूंगा और कॉपी करने के बाद क्या करता हूं, यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर देता हूं, ठीक है। जब आप इस सेल को पेस्ट कर दिया, बस आपका काम हो गया। उसके बाद इसको आप क्या कर दो, क्लोज कर दो। देखिए अब क्या करना है, अब नेक्स्ट बात आती है कि मैं चाहता हूं कि ये जो है प्रॉपर अपर के लिए जो है ना, यहाँ पे एक यहाँ पे जो आपको पास एक डायलॉग बॉक्स होना चाहिए, या तो यहाँ पे आपका क्विक टूल बार में होना चाहिए, या आप कहीं पे टूल ऐड कर सकते हो अपर केस के लिए, तो ठीक है। तो उसको ऐड करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे मैं जाऊंगा आ, फाइल में जाऊंगा और फाइल में जाने के बाद जो है ऑप्शन में जाऊंगा। ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे क्या है, कस्टमाइज रिबन, इस पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद जो है आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे क्या है, व्यू है, तो आप व्यू पे क्लिक कीजिए, ठीक है। यहाँ पे व्यू पे क्लिक करना या जहां भी आपको क्लिक करना है आप क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए और लास्ट में जो आप व्यू के बात करना है तो यहाँ पे क्या, यहाँ पे क्या है, न्यू टैब।
ठीक है, जब आप यहाँ पे न्यू टैब ऐड करोगे तो यहाँ पे देखिए न्यू टैब जो है करके आ चुका है यहाँ पे, ठीक है। और न्यू टैब के अंदर जो है आपको यहाँ पे एक और कॉमन आ गया न्यू टैब कस्टम करके, आप इस पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे जो पॉपुलर कमांड्स है ना, आप इसको अंदर कर दीजिए और यहाँ पे जाइए मैक्रो पे। मैक्रो पे अभी मैंने देखिए यहाँ पे क्या क्या है, यहाँ पे मैंने ऐड किया था LOWER जो है वो आ जाएगा, इस पे ऐड कर दीजिए। UPPER किया था उसको भी आप जो है PROPER किया, इसको भी ऐड कर दीजिए। यहाँ पे UPPER है, इसको भी ऐड कर दीजिए, ठीक है। जब यहाँ पे आ गया तो अब आपको क्या करना है, इसका जो आइकॉन भी चेंज करना है तो LOWER का जो है आप इसको रीनेम में जाइए और रीनेम पे क्लिक कीजिएगा ना, जैसे ही देखिए क्या होता है आपके पास यहाँ पे इसका नया डिस्प्ले नेम भी चेंज करना तो चाहिए तो चेंज कर दीजिए LOWER केस के लिए। और यहाँ पे कुछ आइकॉन यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो LOWER के लिए क्या आना चाहिए वो भी आप यहाँ पे आइकॉन कर दीजिएगा तो ये आ जाएगा। PROPER के लिए आपको क्या करना, PROPER पे क्लिक कीजिए, रीनेम में जाइए और PROPER के लिए क्या करना, उसके लिए आप कुछ करना चाहते हैं तो आइकॉन, उसके लिए कुछ आइकॉन दे दीजिए। और यहाँ पे क्या है UPPER के लिए, तो UPPER के लिए यहाँ पे रीनेम में जाना चाहते हैं तो UPPER का भी आप जो है रीनेम यहाँ पे या आइकॉन आपको जैसा भी हो यहाँ पे आप जो है सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए न्यू ग्रुप में आ गया। इसको जब यहाँ तक हो गया, होने के बाद आप क्या कर दो, जस्ट ओके प्रेस कर दो। अब देखिए यहाँ पे करामत क्या हो गया, यहाँ पे आपको न्यू टैब आ गया। व्यू के बाद क्या आ गया, न्यू टैब आ गया और न्यू टैब में LOWER UPPER सब कुछ है। जैसे इस लेटर को मुझे UPPER में चाहिए, क्लिक कर दीजिए और UPPER पे देखिए आपका लेटर चेंज हो गया। इसको क्या चाहिए, PROPER सेट करना, चलिए क्लिक कीजिए, PROPER सेट हो गया। या आपको LOWER में करना, LOWER कीजिए, जिसमें भी करना है आप जस्ट क्लिक करो, यहाँ से आपका जो है डेटा उसी टाइप से अरेंज होता हुआ नजर आएगा। आ रहा है ना, आपको कुछ नहीं करना, जस्ट आपके पास यहाँ पे क्लिक किया, ओके, सब काम हो रहा है, हो रहा है। चलिए UPPER पे क्लिक किया, ये UPPER हो गया, LOWER PROPER क्लिक किया, PROPER हो गया, LOWER पे क्लिक किया, LOWER हो गया, ठीक है। किस तरह से ये टैब ऐड किया आपको पता चला। अब बात करती है इसका शॉर्टकट्स क्रिएट करने के लिए, ठीक है। इसका शॉर्टकट्स कैसे क्रिएट करेंगे, देखिए शॉर्टकट्स क्रिएट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा व्यू टैब में, और व्यू टैब में क्या है, यहाँ पे मैक्रो, ठीक है, यहाँ पे क्या है मैक्रो, आप मैक्रो पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे क्या है व्यू मैक्रो, आप जाइए व्यू मैक्रो पे, और व्यू मैक्रो पे जैसे जाइएगा तो यहाँ पे जब आप जो मैक्रो सेटिंग किए हो, LOWER आ गया। LOWER के लिए आपको क्या सेट करना है, ऑप्शन में जाइए, ऑप्शन में जाने के बाद आपके पास मोर ऑप्शन का यहाँ पे ऑप्शन आता है, ठीक है। अब आप क्या करो, कंट्रोल के साथ आप क्या बटन जो आप शॉर्टकट्स के इसमें नहीं है वो आप यूज कीजिए। कंट्रोल के बाद शिफ्ट यूज करना है या क्या करना, आप इस पे लिख दीजिए। मैं सिर्फ यहाँ पे कंट्रोल के साथ एल प्लस दिखाने के लिए जस्ट एग्जाम्पल के लिए मैं कर रहा हूँ, कंट्रोल प्लस एल कर रहा हूँ या कंट्रोल शिफ्ट एल कीजिए, जो भी करना है आपको यहाँ पे आप कर सकते हो। जैसे मैंने कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस किया, यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट एल से आपको LOWER हो जाएगा, इसको ओके कर देता हूं। देखिए PROPER के लिए क्या करता हूं, यहाँ पे ऑप्शन में जाता हूं और यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट पी कर देता हूं, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट पी कर दिया तो यहाँ पे क्या होगा, आपका जो है ये PROPER में आ जाएगा।
ओके, लो UPPER के लिए क्या कर दूँगा, यहाँ पे ऑप्शन में जाने के बाद कंट्रोल शिफ्ट यू कर देता हूं। ओके, अब देखिए क्या होगा ना, आपको यहाँ पे शॉर्टकट्स वैसा चूज करना है जो कि आपका सीट में नहीं हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये काम करेगा। इसको ओके करता हूं, इसको जो है क्लोज करता हूं, देखिए यह काम करता है कि नहीं। जैसे यहाँ पे क्लिक किया, कंट्रोल शिफ्ट यू प्रेस कर दिया, देखिए ये इसका केस चेंज हो गया। कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस किया, इसका LOWER हो गया। ये UPPER है, LOWER चाहिए, कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस कर दिया, LOWER हो गया। यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट पी प्रेस किया, देखिए ये जो है प्रॉपर केस में आ गया है। इसको जो है कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस कर दिया, LOWER हो गया। कंट्रोल शिफ्ट पी प्रेस कर दिया, प्रॉपर हो गया। कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस किया, यू प्रेस किया, देखिए UPPER हो गया। तो आप किस तरह से शॉर्टकट्स क्रिएट करते हैं वो भी आपको पता चला। अब बात आती है इस सीट को सेव करेंगे कैसे, तो इससे ये क्या हो गया, यहाँ पे क्या है, ये मैक्रो एनेबल, आपने मैक्रो डाला है, तो आपको जब भी इसको सेव करना पड़ेगा ना सीट को, तो आपको करना पड़ेगा सीट सेव एज करना पड़ेगा। और सेव एज जाने के बाद ना आपको यहाँ पे जो है ये जो फॉर्मेट है ना Excel मैक्रो एनेबल वर्क, को आपको इस फॉर्मेट में जो है इसको सेव करना पड़ेगा, तभी ये काम करेगा। ओके, तो सेव करता हूं, सेव करता हूं। ओके, इस फॉर्मेट आप सेव कीजिएगा तो ये सेव हो जाएगा। ओके, सो किस तरह से हमने शॉर्टकट्स क्रिएट किया आपको पता चला। ओके, सो थैंक यू।